हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel the mathemagician show में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग एक Viral Question को सॉल्व करने वाले हैं और सिर्फ इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करेंगे, बल्कि मैं आपको आज एक नया रूल बताने वाला हूं जो कि आपको इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने में बहुत ही हेल्प करने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, क्वेश्चन आपके सामने है six divided by two parenthesis one plus two. आप लोग इस तरह का क्वेश्चन यूट्यूब पे कई बार देख चुके होंगे, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको एक नया रूल बताने वाला हूं जिसका इस्तेमाल करके इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे। Friends, six divided by two parenthesis one plus two, हम लोग जानते हैं BODMAS रूल के हिसाब से सिक्स डिवाइडेड बाई टू और ये जो पैरेंथेसिस या ब्रैकेट के अंदर जो ऑपरेशंस होता है उसको हम लोग पहले सॉल्व करते हैं, तो वन प्लस टू हो जाएगा थ्री। अब इसके बाद six divided by two parenthesis three, तो ये इस तरह से लिखा जाएगा टू मल्टीप्लाई थ्री। अब यहीं पे आता है हमारा नया रूल। देखिए, BODMAS रूल के हिसाब से सबसे पहले हम लोग डिवीजन करते हैं, उसके बाद मल्टीप्लिकेशन। लेकिन एक बात याद रखिए कि अगर किसी भी ऑपरेशन में मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन दोनों हो तो हम लोग लेफ्ट साइड से ऑपरेशन शुरू करेंगे, चाहे मल्टीप्लिकेशन पहले हो या डिवीजन, पहले हम लोग लेफ्ट साइड से ऑपरेशंस को सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पे क्या है कि पहले डिवीजन है, six divided by two equals हो जाएगा three into three, three into three nine हो जाएगा। तो इस प्रॉब्लम का जो answer है वो नाइन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने जो आपको रूल बताया है वो रूल आप हमेशा याद रखिएगा कि जब इस तरह का प्रॉब्लम आपको सॉल्व करना होगा तो मल्टीप्लिकेशन डिवीजन एक साथ अगर रहेगा तो सबसे पहले लेफ्ट साइड में जो ऑपरेशन होगा उसको पहले सॉल्व करेंगे, चाहे वो मल्टीप्लिकेशन हो या डिवीजन हो, देन उसके बाद राइट साइड वाले को। ठीक है, आई होप ये वीडियो आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूजफुल लगा होगा। इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें।